हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका साइंस क्लासेस में। सो, आज हम बात करेंगे Cardiac cycle के बारे में कि what is cardiac cycle. So इसे जानने से पहले please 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 science classes को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और हाँ comment karna na bhule। तो हम बात करते हैं Cardiac cycle के बारे में। सो Cardiac cycle में सिंपल सी बात है कि Cardiac cycle, अच्छा मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि ये जो नोट्स हैं वो एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं, सो इन्हें लिखते चलें। सो हम बात करते हैं Cardiac cycle की। तो Cardiac cycle यानी कि जो हमारा हार्ट होता है वो एक मिनट में 72 टाइम बार धड़कता है, यानी कि हमारा हार्ट जो है वो पर मिनट 72 टाइम बीट करता है। देख लीजिए, heart rate is 72 time per minute, means 72 cardiac cycle. So one cardiac cycle takes 0.8 second, यानी कि जो एक Cardiac cycle जो होता है, यानी कि जो एक धड़कन है वो 0.8 सेकेंड लेती है। In this 0.8 second the contraction as well as relax include, यानी कि 0.8 सेकेंड के टाइम में कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्शन दोनों होती हैं, यानी कि 0.8 सेकेंड में हमारा कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्शन दोनों होगा। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्शन है क्या, इन्हें हम क्या बोलते हैं। सो सिस्टोल यानी कि सिस्टोल का मतलब होता है कॉन्ट्रैक्शन और डायस्टोल का मतलब होता है रिलैक्शन। तो मैं आपको बताऊं कि देखिए, सिस्टोल तो होगा ऐसे, यानी कि कॉन्ट्रैक्शन ऐसे होगा, और डायस्टोल होगा ऐसे, यानी कि रिलैक्शन ऐसे होगा। कॉन्ट्रैक्शन ऐसे और रिलैक्शन ऐसे। सो फिर हम बात करते हैं Cardiac cycle के बारे में। Cardiac cycle के बारे में तो जैसा कि Cardiac cycle बना रखा है, थोड़ा ठीक से नहीं बना है, बट हम इससे बिल्कुल अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। तो हमारा जो Cardiac cycle है वो तीन पार्ट में बटा हुआ है। हमारा जो Cardiac cycle है वो तीन पार्ट में बटा हुआ है। First is atrial systole, second is ventricular systole and third is joint diastole. First is atrial systole, second is ventricular systole, third is joint diastole. तो हम बात करते हैं एट्रियल सिस्टोल। तो एट्रियल जो सिस्टोल है वो 0.1 सेकेंड लेता है। एट्रियल सिस्टोल 0.1 सेकेंड लेता है। अब बात करें वेंट्रिकुलर सिस्टोल की, तो वेंट्रिकुलर सिस्टोल जो है 0.3 सेकेंड लेता है।
और जो जॉइंट डायस्टोल है वो 0.4 सेकेंड लेता है। सो, हम एक एक करके अब इनके ये जो Cardiac cycle के तीन टाइप्स होते हैं, atrial systole, ventricular systole, joint systole, जिनका हमने यहाँ टाइमिंग बता दिया कि ये कितना कितना टाइम लेते हैं। अगर इन तीनों को हम जॉइंट कर दें, यानी कि इन तीनों का टोटल करें, तो हमें 0.8 सेकेंड मिलेंगी, यानी कि एक हार्ट बीट का टोटल टाइम मिलेगा हमें 0.8 सेकेंड। तो हम बात करते हैं एट्रियल सिस्टोल की। तो जैसे कि दोस्तों दिखाया गया है कि in atrial systole both atria contract, की एट्रियल सिस्टोल के अंदर क्या होता है एट्रियल सिस्टोल कि एट्रियल सिस्टोल में एट्रिया सिस्टोल में in atrial systole both atria contract, यानी कि सभी जो एट्रिया होते हैं, यानी कि दोनों एट्रियाज जो होते हैं लेफ्ट एंड राइट पार्ट के, वो दोनों कॉन्ट्रैक्ट हो जाते हैं। या हम ये भी कह सकते हैं कि जब दोनों एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होते हैं तो इसे एट्रियल सिस्टोल बोलेंगे। अब बात करें हम blood is pushed to the ventricle. देखिए हमने पहले ही बता रखा है हार्ट के बारे में, सो आप हमारी पहली वीडियो जाके देख सकते हैं कि हार्ट कैसे कैसे काम करता है। तो उसके ही अकॉर्डिंग अगर आपको हार्ट का डायग्राम अच्छे से आता है तो आप इसे बड़े आराम से समझ लेंगे। तो प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है कि ब्लड जो है वो पुश होके वेंट्रिकल में आता है। देखिए जैसे ही हम बात करते हैं सुपीरियर वेना कावा और इंफीरियर वेना कावा से ब्लड जब एट्रिया में आता है तो एट्रिया में ब्लड आता है, तो ब्लड आने के बाद एट्रिया में कॉन्ट्रैक्शन होता है। एट्रियास कॉन्ट्रैक्ट होंगे तो ब्लड जो है वो ब्लड जो है वो एट्रिया वेंट्रिकुलर वॉल्व या फिर ट्राइकस्पिड वॉल्व से होता हुआ सीधे वेंट्रिकल में आएगा। जहां यहाँ लिख रखा है देख लीजिए, blood is pushed to the ventricle, ventricle में आता है। AV valve are open stage, in open stage, sorry AV valve जो होता है, एवी वॉल्व, ये जो एवी वॉल्व है इसे ट्राइकस्पिड वॉल्व भी बोलते हैं। ये, ये जो होता है वो एट्रिया और वेंट्रिकुलर दोनों के बीच में पाया जाता है, तो ये ओपन होता है जिससे ब्लड वेंट्रिकुलर में आ जाता है। At the same time of contraction the atria does not receive blood. अब मान लीजिए कि जब ब्लड वेंट्रिकल में आ ही गया है तो ब्लड वापस एट्रिया में नहीं जा पाएगा। क्यों नहीं जा पाएगा? क्योंकि एवी वॉल जो हैं वो बंद हो जाते हैं, जिससे ब्लड वापस या एट्रिया ब्लड को वापस रिसीव नहीं कर पाता है। Atrial systole takes 0.8 second for contraction and relaxation the blood into the ventricles. जैसा कि हमने इस बात को पहले ही देख लिया है कि एट्रिया सिस्टोल में 0.8 सेकेंड होती है ना, यानी कि एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट एंड रिलैक्शन में 0.1 सेकेंड का टाइम लेता है और रिलीज्ड ब्लड को वेंट्रिकल में पहुंचाता है। Release the blood into the ventricle और रिलीज ब्लड को वेंट्रिकल में पहुंचाता है। <coughs> सॉरी, अब हम बात करते हैं वेंट्रिकल सिस्टोल की। वेंट्रिकल सिस्टोल में कितना टाइम लगता है? वेंट्रिकल सिस्टोल में 0.3 सेकेंड लगती है। तो चलिए वेंट्रिकल सिस्टोल की बात करते हैं कि ventricles are contract and atria are relax. तो वेंट्रिकल सिस्टोल में क्या होगा कि देख लीजिए, जब एट्रिया सिस्टोल था यानी कि एट्रिया जब कॉन्ट्रैक्ट था तो उस पोजीशन में ब्लड जो है वेंट्रिकल में आ गया था। अब जो ब्लड है वो वेंट्रिकल में पहुंच गया, तो अब वेंट्रिकल में क्या होगा ब्लड के साथ, तो वो कंडीशन बताई गई है कि इस प्रोसेस में वेंट्रिकल जो है अब कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा और एट्रिया जो है रिलैक्स हो जाएगा। वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट क्यों होगा? वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट इसलिए होगा क्योंकि इसे ब्लड आगे पहुंचाना है, और एट्रिया रिलैक्स क्यों हो जाएगा? क्योंकि उस वहाँ से ब्लड निकल चुका है। So AV valve are in close state and lub sound is produce. AV valve बंद हो जाता है जब वेंट्रिकल में ब्लड आ जाता है, तो एवी वॉल्व बंद हो जाने से लब साउंड की आवाज़ आती है। फिर हम इसी के एक पार्ट्स की बात करते हैं जिसका नाम है आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन होता क्या है, तो हम बात करें कि isovolumetric contract is uh, because the volume of blood does not undergo any changes, यानी कि ब्लड के वॉल्यूम में कोई भी चेंजेस नहीं आएगा। अगर ब्लड के वॉल्यूम में कोई भी चेंजेस नहीं आता है तो इस प्रोसेस को हम आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए इसके आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन के बारे में और भी बताया गया है कि due to isovolumetric contraction the semilunar valve are open for removing the blood from ventricle to the organ system of the body. कि जैसा कि यहाँ बताया गया है कि आइसोवॉल्यूमेट्री कॉन्ट्रैक्शन जो है, जैसा कि यहाँ बताया गया है कि आइसोवॉल्यूमेट्री कॉन्ट्रैक्शन की वजह से सेमिलूनर वॉल्व ओपन होते हैं और ब्लड को रिमूव करने के लिए बॉडी से एंड अदर पार्ट से, यानी कि समझिए मेरी बात मैं क्या बोलना चाहता हूँ कि आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन जो है वो सेमिलूनर वॉल्व के ओपन होने की वजह से होता है और ब्लड को रिमूव किया जाता है बॉडी और अदर पार्ट से इस प्रोसेस में। तो चलिए फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक्स का, उसका नाम है जॉइंट डायस्टोल का। तो चलिए जॉइंट डायस्टोल की बात करें तो all four chambers are in relax stage की जॉइंट डायस्टोल प्रोसेस जो है वो अलग वाली प्रोसेस है, यानी कि इसमें जो है वो चारों चैम्बर जो हैं हार्ट के जो चार चैम्बर हैं वो रिलैक्स हो जाएंगे और beginning sorry being of ventricular diastole is marked by the dub sound, और जो डब साउंड है वो आएगा। This sound is produce due to the close of semilunar valve, और जो ये डब साउंड है जैसा कि आप जानते हैं वो सेमिलुनर वॉल्व के बंद होने से होता है दोस्तों। अब लास्ट एंड फाइनल इम्पोर्टेंट बात करते हैं जो हमें नर्सिंग ऑफिसर्स या फिर पैरामेडिकल स्टाफ्स के क्वेश्चंस में जब भी आता है कोई एग्ज़ाम तो ये क्वेश्चन बहुत ही इम्पोर्टेंट दृष्टि से हो जाता है। सो, बात करें हम इस क्वेश्चंस की तो लब एंड डब 0.3 सेकेंड और dub and lub 0.5 second, what is, इसका मतलब आप क्या समझ रहे हैं? चलिए फ्रेंड मैं बताता हूँ आपको कि लब और डब के बीच में, लब से डब के बीच में जो टाइमिंग है वो 0.3 सेकेंड की है और डब से लब के बीच में जो टाइमिंग है वो 0.5 की है, यानी कि इनके बीच में इतना टाइम लगता है। पहले लब फिर 0.3 सेकेंड के बाद डब होगा, यानी कि पहले लब होगा फिर 0.3 सेकेंड होगी उसके बाद डब होगा, यानी कि इन दोनों के बीच का जो टाइमिंग है वो 0.3 है और डब और लब इन दोनों के बीच का टाइमिंग 0.5 सेकेंड है। तो ये था हमारा Cardiac cycle. सो आशा करता हूँ दोस्तों आपको अच्छा लगा होगा Cardiac cycle. ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें चैनल और लाइक करें। एक बार मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ Cardiac cycle, एक एक चीज़ें देख लीजिए, नोट कर लीजिए, ये आपके बहुत ही काम आने वाली है। So please subscribe and help for this channel. Thank you.